रामपुर रोड निवासी एक युवती का शव लालकुआं के होटल में मिलने से सनसनी फैल गई है, जिसकी सूचना पर पहुंची पुलिस की टीम मामले की जांच में जुटी हुई है। बता दें, बुधवार को हल्द्वानी की युवती का शव लालकुआं के एक होटल में मिलने से हड़कंप मच गया, जिस घटना के बाद मौके पर पहुंचे लालकुआं और हल्द्वानी पुलिस के अधिकारियों ने मृत्यु के कारण की छानबीन करने के साथ साथ फॉरेंसिक जांच भी शुरू कर दी है। जिस संबंध में मिली जानकारी के अनुसार रामपुर रोड वार्ड नंबर सात निवासी याशिका पाहुआ, जिनकी उम्र 30 साल है, मंगलवार सुबह ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर लालकुआं के जगदीश होटल में पहुंची और 107 नंबर कमरा बुक कराया और युवती ने होटल के कर्मियों को बताया कि उसका नवरात्रि का व्रत है, उसे डिस्टर्ब ना किया जाए, वो आराम कर रही है और सुबह दिल्ली को जाएगी। लेकिन आज सुबह होटल कर्मियों द्वारा चाय पिलाने के लिए जब कमरे का दरवाज़ा खटखटाया तो वो नहीं खुला। होटल कर्मी युवती के कमरे का दरवाज़ा खोलने के प्रयास ही कर रहे थे, तब तक उसकी लोकेशन देकर उसके परिजन एवं हल्द्वानी पुलिस मौके पर पहुंच गई। दरवाज़ा तोड़ने पर कमरे के बाथरूम में उसका शव बरामद हुआ है, जिसके बाद मौके पर पहुंचे लालकुआं कोतवाल डीआर वर्मा ने मामले की जांच शुरू कर दी है। वहीं प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के चिकित्सक डॉक्टर लव पांडे और फॉरेंसिक टीम के सदस्य भी मौके पर पहुंच चुके थे। इधर पता चला कि युवती मंगलवार सुबह तड़के घर से लापता थी और जिसकी ढूंढ खोज परिजनों द्वारा की जा रही थी। उन्होंने मामले की सूचना हल्द्वानी की विधायक सुमित हृदयेश को दी, जिसके बाद विधायक सुमित हृदयेश ने कोतवाली पुलिस को युवती का नंबर सर्विलेंस में लगाने के निर्देश दिए। बहरहाल युवती की मौत पर विधायक सुमित हृदयेश ने गहरा दुख व्यक्त किया है। इधर युवती की मौत के कारण की जांच कोतवाली पुलिस कर रही है, लेकिन परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है।